जो वीडियो है क्रिप्टो एक्सचेंज अकाउंट फ्रीज्ड और विड्रॉल सस्पेंडेड, इस पर्टिकुलर प्रॉब्लम के लिए लोगों ने 30 लाख टू 40 लाख रुपीस गंवाए हैं। इमेजिन करो आप 30 टू 40 लाख, और वो पहले गंवा देते हैं फिर सर्च करते हैं इस प्रॉब्लम का सॉल्यूशन क्या है। यूएसडीटी सस्ते में मिल रहा है, यहाँ पे 89.4 या उससे भी नीचे 89 में भी मिल रहा है। बिनांस पे अभी के टाइम पे 90 के आसपास 89.78 पे मिल रहा है। क्यों ना मैं बाईबिट से खरीदूँ सस्ते में और भेज दूँ बिनांस पे और प्रॉफिट बना लूँ। आप भी यही सोच रहे होंगे, या जो भी यूएसडीटी खरीदता बेचता है यही सोचता है। ऐसे ही चक्कर में 96,000 एक और है जिन्होंने पिंग किया है क्रिप्टो मार्ट को, क्योंकि हमारे बहुत से ऐसे वीडियो यूज़फुल होते हैं जो लोग पहले गंवाते हैं फिर पिंग करते हैं। आपको चैनल को सब्सक्राइब कर लेना है क्योंकि वीडियो हम अभी स्टार्ट करने वाले हैं कि आखिर ये पूरा महाजरा है क्या, हो क्या रहा है, इससे बचना कैसे है। बचने के लिए पहले आपको स्कैम जानना होगा कि आखिर ये चल कैसे रहा है। क्रिप्टो मार्ट चैनल को जरूर सब्सक्राइब करिए और वीडियो अच्छा लगेगा तो लाइक भी जरूर करिए। स्टार्ट कर लेते हैं वीडियो। का तरीका है ये थोड़ा अलग है और मुझे लगा आपको बताना चाहिए। शायद से कुछ लोग इसमें से पहले से ही जानते होंगे, फिर भी ऐसी गलती कर देते हैं और वो ट्रैप हो जाते हैं। मैं बताता हूँ आपको पूरा सिनेरियो है क्या। कुछ ऐसे मर्चेंट होते हैं जो बहुत सारे प्लेटफॉर्म पे अवेलेबल होते हैं, या खुद अगर आप ट्रेड करते हैं तो आप चाहते हैं मैं OKX पे भी रहूँ, बाईबिट पे रहूँ, बिनांस पे रहूँ, वगैरह वगैरह जितने भी एक्सचेंज है रहूँ। और ऐसे में आपका जो मर्चेंट का नेम होता है, आप सोचते हैं, और ये बड़ा कॉमन है, बहुत से ऐसे मर्चेंट होंगे या बहुत से ऐसे ट्रेडर होंगे जो सेम नेम से रखते हैं अपनी आइडेंटिटी यहाँ भी और यहाँ भी, और दोनों जगह ऑर्डर प्लेस करके रखते हैं। और यहीं पे पूरा महाजरा है जो स्कैम का तरीका है, और इसमें लोग प्रॉब्लम में पड़ते हैं। कोई व्यक्ति आता है जिसको यूएसडीटी बाई करना है, वो देखता है आप OKX पे भी अवेलेबल हैं, बाईबिट पे भी अवेलेबल हैं। ऐसे में वो बाईबिट पे ऑर्डर लगाता है और फिर उसी टाइम उसने OKX में भी ऑर्डर लगा देता है आपके लिए सेम अमाउंट का। और फिर उसके बाद वो क्या करता है, पेमेंट कर देता है सेम अमाउंट जो उसने लगाया है बाईबिट में। और ऐसे में आपको जब पेमेंट मिल जाती है उसके बाद आप रिलीज़ कर देते हैं और वो सेम पेमेंट दिखा के बोलता है कि आप OKX में भी पेमेंट मैंने कर दिया है, आप रिलीज़ करो। जबकि उस बंदे ने आपको सिर्फ और सिर्फ यहाँ बाईबिट के लिए ही पेमेंट किया था। और ऐसे में आपने ऑलरेडी रिलीज़ कर दिया है, लेकिन वो बोलेगा कि पेमेंट मैंने कर दिया है, यहाँ अपील प्रोसेस में चला जाएगा, OKX में पेमेंट दिखा देगा कि मैंने तो पेमेंट कर दिया है, और ये भाई साहब जो हैं ये अपना यूएसडीटी रिलीज़ नहीं कर रहे हैं। ऐसे में आपको पता है मोस्ट ऑफ जो एक्सचेंजेस हैं यहाँ पे दूसरी कंट्री के लोग बैठे रहते हैं, इनकी इंग्लिश बहुत बार उतनी अच्छी होती नहीं है, या फिर वो ट्रांसलेटर यूज़ करते हैं आपका प्रॉब्लम सॉल्व करने के लिए। और ऐसे में वो आपका जो फंड है उसको रोक देते हैं, रिलीज को रोकते हैं, आपको हेल्प करने के लिए वहाँ पे बहुत सारे डॉक्यूमेंट्स मांगते हैं और आप पड़ जाते हैं प्रॉब्लम में। ये एक डायरेक्ट तरीका है, लेकिन एक स्कैमर ने इसका ठीक अपोजिट यूज़ किया है जो मैं आपको बताने वाला हूँ। बताया ठीक उसका उल्टा यहाँ पे हुआ है, स्कैमर ने किया है। क्या हुआ है कि यहाँ पे कोई बायर थे जिनको यूएसडीटी खरीदनी थी 96,000 रुपीज़ की, और ऐसे में उनको सस्ता दिख रहा था बाइबिट एक्सचेंज पे कोई बेच रहा था, और वो जो बंदा बेच रहा था वो नॉर्मल ट्रेडर था। आपको ज़रूरी नहीं नए जो एक्सचेंज होते हैं वहाँ पे आप एज अ नॉर्मल ट्रेडर भी अपने ऑर्डर्स लगा सकते हैं। अगर आपके केवाईसी वगैरह कंप्लीट हैं, छोटे मोटे जो डिटेल्स होते हैं वो कंप्लीट हैं, तो आप लगा सकते हैं, क्योंकि ये जो एक्सचेंज होते हैं वो यूजर्स को लाने के लिए बहुत स्ट्रिक्ट पॉलिसी नहीं रखते हैं ताकि लोग यहाँ पे आएँ और जब फेमस हो जाते हैं उसके बाद स्ट्रिक्ट करते हैं। ऐसे में किसी ने लगाया था और बायर आए, उनको 96,000 रुपीज़ का यहाँ यूएसडीटी चाहिए था। वो सेम बंदा जो यहाँ लगाया था ऑर्डर, उसके, उसका ऑर्डर OKX पे भी था, और ऐसे में जब इन्होंने यहाँ पे ऑर्डर डाल के पेमेंट किया तो उस बंदे ने सेम नाम से यहाँ पे एक ऑर्डर पेस्ट किया, प्लेस किया अपने आप को, और बोला कि ये जो बंदे यहाँ पे ऑलरेडी ट्रेड कर रहे हैं इन्होंने यहाँ पे भी ऑर्डर डाला हुआ है और ऐसे में ये मेरे साथ स्कैम कर रहे हैं। ऑलरेडी इस पर्टिकुलर ऑर्डर के लिए बाइबिट के लिए यहाँ पे जो 96,000 ये बोल रहे हैं मैंने दिया हुआ है, ये इसी चीज़ का यहाँ पे OKX में भी ऑर्डर डाले हैं पहले से और 96,000 वहाँ के लिए क्लेम कर चुके हैं और अभी वो आके बाइबिट के लिए भी बोल रहे हैं। सिनेरियो को बड़ा क्लियर समझिएगा, यहाँ पे ठीक उल्टा हुआ है। जो बंदा यूएसडीटी बेच रहा था वो बोल रहा है कि ये OKX exchange पे जो यहाँ पे यूएसडीटी का ऑर्डर है इस पर्टिकुलर बंदे ने ऑलरेडी प्लेस किया है और फिर से आके बाइबिट पे यहाँ पे प्लेस कर रहा है, जबकि हकीकत में जो बायर थे यूएसडीटी के उन्होंने सिर्फ और सिर्फ बाइबिट पे ही यहाँ पे ऑर्डर प्लेस किया हुआ है, ऐसा उनका बोलना है। ऐसे में पैसे फ्रीज कर दिए गए हैं और सेम प्रोसेस आपको एक्सप्लेन करना है, आपको वीडियो बनाने हैं और उसको डालने हैं। वीडियो टेम्पर्ड भी होते हैं। हालांकि यहाँ पे जो रहते हैं कस्टमर सपोर्ट, जो अपील का यहाँ पे प्रोसेस सॉल्व करते हैं, वो कोशिश करते हैं सही हो, लेकिन है तो इंसान, गलती उनसे भी होती है क्योंकि स्कैमर्स काफ़ी यहाँ पे चालाक होते हैं। ऐसे में आपका पैसा यहाँ पे डूब सकता है और आपको काफ़ी ज़्यादा यहाँ पे केयरफुल होना है। ये था दूसरा स्कैम। ये दूसरा स्कैम है। इसके अलावा आप लोग बहुत सारे लोग होंगे जो यहाँ पे वॉच कर रहे हैं और आपको भी कोई ना कोई स्कैम का यहाँ सामना करना पड़ा होगा। तो आप इसी वीडियो के कमेंट बॉक्स में जाके अपना बताएं, लिखें कि आपके साथ कौन सा स्कैम हुआ है। याद रखें जब आप कमेंट लिखते हैं तो वहाँ पे बहुत सारे स्कैमर्स भी आते हैं और वो दिखाते हैं कुछ ऐसा लिख के कि मुझे ये प्रॉफिट हुआ है इस पर्टिकुलर बंदे से, आप भी आके ज्वाइन करें। कभी भी क्रिप्टो मार्ट या कोई भी बंदा वहाँ आता है, आपको कोई भी लुभावना या अट्रैक्टिव प्लान्स देता है, जैसे कि यूएसडीटी कोई सस्ते पे बेच रहा होता है तो आप अट्रैक्ट हो जाते हैं, जैसे कि हमें कोई चीज़ सस्ते में मिलती है हम अट्रैक्ट हो जाते हैं, बिना पढ़े पास होने की बात होती है हम अट्रैक्ट हो जाते हैं, वैसे ही यहाँ पे भी हो सकता है और आपको सावधान रहना है। इसके अलावा एक मैटर है जो कि बहुत ज़्यादा सीरियस है और मोस्टली लोग अप्रोच कर रहे हैं इस पर्टिकुलर वीडियो के थ्रू, जो कि मैं अभी आपको बताने वाला हूं। कि जैसे ही आप कमेंट बॉक्स में जाते हैं, कुछ लिखते हैं या देखते हैं, बहुत सारे स्कैमर्स होते हैं जो ऐसे अट्रैक्टिव प्लान्स बना के रखते हैं कि आप सिर्फ इतने पैसे डालो और डबल ट्रिपल चार टाइम्स हो जाता है, हर दिन सौ परसेंट का गेन, दो दिन में, एक हफ्ते में, ऐसा कुछ। या आपको पर्सनल भी पिंग करते हैं, कोई फ्रेंड भी होता है ऐसा जिसको आप ऐसे ही जानते हैं ट्विटर पे, टेलीग्राम पे, और उस पर भरोसा कर लेते हैं। वैसे ही एक सिनेरियो आपके सामने है, आप वीडियो को पॉज करके पूरा पढ़ सकते हैं, लेकिन मैं आपको एक्सप्लेन करता हूं क्योंकि मेरे लिए ये कोई पहला केस नहीं है। जो मैंने ये वीडियो बनाया था उसका पर्पस ये था कि बहुत सारे ऐसे एक्सचेंज हैं जो काफ़ी फेमस हो जाते हैं क्योंकि बहुत सारे इन्फ्लुएंसर्स उसको प्रमोट कर देते हैं और वो एक्सचेंज अच्छे होते नहीं हैं। कई बार बहुत सारे लोगों के फंड रे यहाँ पे फ्रीज कर देते हैं, ब्लॉक कर देते हैं। तो उनके हेल्प के लिए जो एक्सचेंज टॉप टेन में आते हैं, टॉप फिफ्टीन में आते हैं, किसी तरह पैसे पे करके इन्फ्लुएंसर के प्रमोशन से आ जाते हैं टॉप फिफ्टीन में, और वो वहाँ पे फंड अगर किसी का ब्लॉक करते हैं तो उसको हेल्प के लिए मैंने ये वीडियो बनाया था। लेकिन यहाँ पे बहुत से सारे लोग हैं जो पहले पैसा डुबा देते हैं, फिर आते हैं कि मेरा ये पैसा डूब गया है। वहीं एक सिनेरियो है कि यहाँ पे आप हज़ार डॉलर, दो हज़ार, चार हज़ार लोग डाल डालने के लिए बोला जाता है और उनको एक्चुअली में प्रॉफिट बनते भी दिख जाता है। ऐसे रैंडम वेबसाइट्स होते हैं, कोई भी नॉर्मल इंसान समझ जाएगा इस वेबसाइट, इसको बोलते हैं डोमेन नेम। फेसबुक जैसे डोमेन नेम है तो एक मीनिंगफुल नेम है, यहाँ कोई भी मीनिंगफुल नेम तो पहले है नहीं। ऐसे ही रैंडम डोमेन, ऐसे ही रैंडम यूआरएल होते हैं। वहाँ पे लोग, मुझे समझ नहीं आता कैसे इतना सारा पैसा आप चार हज़ार पाँच हज़ार डॉलर डालोगे आप तो दिखेगा आपको डेली सौ डॉलर, दो सौ, पाँच सौ बना के वो दे रहा है। वो सिर्फ नंबर देखने के लिए होता है। हो सकता है आपको वो अलाउ भी कर देता है पचास सौ डॉलर उसमें से विड्रॉ करने के लिए, ताकि आपको वहाँ पे फेथ बन जाए कि ये अच्छा है। फिर आप उस ग्रीड में आके और चार हज़ार, पाँच हज़ार, दस हज़ार, पंद्रह, बीस, कोई कोई ऐसे इंसान है यहाँ पे तीस हज़ार से चालीस हज़ार डॉलर भी डाल देते हैं और उनको प्रॉफिट बनते हुए दिखता है, वो तीस हज़ार बन जाता है साठ हज़ार। ऐसे में वो जाते हैं विड्रॉ करने और तब कहानी आती है विड्रॉल ब्लॉक, और बोला जाता है इसको विड्रॉ करना है तो इसका फिफ्टी परसेंट अमाउंट डिपॉजिट करिए, ऐसे कोलेट्रल या कुछ भी ऐसा बेवकूफ़ बनाने वाला वर्ड यूज़ करके, और फिर आपका ये पैसा हम रिलीज़ कर देंगे। पता चला आप जो पहले डिपॉजिट किए हैं और फिर एक्स्ट्रा जो किए हैं वो दोनों अमाउंट डूब जाता है। इस चीज़ को ट्रांसपेरेंट रखने के लिए और जो भी ये व्यक्ति हैं इनके साथ जैसा हुआ किसी और को ना हो, इसलिए मैं इस चीज़ को यहाँ शेयर कर रहा हूँ। ये बहुत ज़्यादा सीरियस मैटर है और बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। आप बहुत ग्रीड में कभी भी ना पड़ें और ऐसे रैंडम वेबसाइट पे कभी भी अपना पैसा डिपॉजिट ना करें। क्रिप्टो में बहुत बड़ा स्कैम चल रहा है और इसको एक्सपोज करना, इसको आपके सामने लाना बहुत इंपॉर्टेंट था, इसीलिए मैंने ये वाला भी यहाँ पे लाके आपको शेयर कर दिया जो स्कैम का तरीका है। खत्म हो जाता है वीडियो यहाँ पे। जैसे मैंने बताया, आप वीडियो के कमेंट में आपके साथ जो भी इंस्टेंस हुए हैं, जो भी घटनाएं हुए हैं, जो भी इंसिडेंट हुए हैं, आप वहाँ पे लिख सकते हैं इंग्लिश हिंदी किसी भी भाषा में जो आपको कंफर्टेबल लगे, ताकि दूसरे लोग कमेंट को पढ़ें और उनको समझ आए कि ये भी एक स्कैम का तरीका है। क्रिप्टो मार्ट हमेशा आपको हेल्प करने के लिए अवेलेबल रहता है। अगर आपको कोई प्रॉब्लम हो तो चैनल में जुड़ जाएं और इस वीडियो को जरूर से लाइक कर दें। Thanks for watching this video. Good bye, have a good day.